Dear students, 70th BPSC के लिए टाइम निकल चुका है। हम कहेंगे कि टाइम निकल चुका है। फिर से सुन लीजिए, bpsc के लिए जो 30 september को आयोजित होगा उसकी तैयारी के लिए टाइम निकल चुका है। कैसे? तीन महीने लगभग आपके पास है और ये तीन महीने जिस तरह का प्रश्न अब आ रहा है ये तीन महीने भारी पड़ जाएगा। तो अगर अभी भी आप सात आठ दस दिन और देर कर देते हैं या देर कर देते हैं तो मानकर चलिए कि आप रिस्क पे होंगे। क्योंकि आज एक स्टूडेंट से बात हो रही थी, कटिहार के हैं, वो कह रहे थे कि सर दो बार हमने इंटरव्यू दिया है और अब प्रीलिम्स का जो एग्जामिनेशन होगा उसके लिए घबराहट हो रहा है कि पता नहीं तैयारी हो पाएगी कि नहीं, क्या इस बार प्रीलिम्स निकलेगा कि नहीं। चूंकि सिक्सटी नाइन्थ उनका नहीं निकला, जबकि दो बार वो इंटरव्यू दे चुके हैं bpsc का, और यूपीएससी का प्रीलिम्स भी एक बार निकाल चुके हैं और कह रहे हैं कि सर इस बार घबराहट हो रही है चूंकि सिक्सटी नाइन्थ और उससे पहले सिक्सटी एट्थ, ये दो साल का प्रीलिम्स एग्जामिनेशन bpsc का इतना टफ था कि इसने बहुत सारे स्टूडेंट्स को उसके कंफर्ट जोन से तो बाहर निकाला ही है, साथ में डेंट दिया है, ठोका है, बजाया है कि तैयारी में लगना है तो जी जान लगाना होगा, हल्के फुल्के तैयारी से अब bpsc प्रीलिम्स भी नहीं निकलेगा। तो आपके लिए अब डेंजर जोन है, टाइम निकलता जा रहा है। अगर आपने देर किया और देर किया दस आठ दिन, तो ये एग्जामिनेशन आपके लिए हाई रिस्क पे होगा। हम फिर से कहते हैं कि ये एग्जामिनेशन उतना भी टफ नहीं है, तैयारी का तरीका आपको पता होना चाहिए। बहुत सारे लोग अच्छी तैयारी कर रहे हैं, करते हैं, पुराने स्टूडेंट्स हैं, लेकिन नए स्टूडेंट्स के लिए बड़ी समस्या होती है कि इस तीन महीने में कैसी तैयारी करें कि रिजल्ट हो जाए। शॉर्ट में आज हम आपको फिर से बता रहे हैं और उससे पहले फिर से हम आपको बता दें कि ये वाला एपिसोड हमारा हमने डिटेल्स में बताया है कि कैसे आप bpsc के प्रीलिम्स की तैयारी आराम से करके रिजल्ट 100% रिजल्ट में आ सकते हैं। अब आइए बात करते हैं कि अगर आपने तैयारी अभी तक स्टार्ट नहीं की है तो आज से स्टार्ट कीजिए। कैसे स्टार्ट करना चाहिए? डेली पांच टॉपिक्स पढ़िए ना, केवल पांच टॉपिक्स डेली पढ़िए। इस तरह से महीने में आपका डेढ़ सौ टॉपिक्स हो जाएगा और दो महीने में तीन सौ टॉपिक्स हो जाएगा और छोटे बड़े तीन सौ टॉपिक्स आप कर लेते हैं तो ये एग्जामिनेशन आपके रीच में होगा, आप संभावित में होंगे। कैसे करें? पांच टॉपिक्स डेली कीजिए। एक टॉपिक हिस्ट्री का पढ़िए, एक टॉपिक ज्योग्राफी का पढ़िए, एक टॉपिक साइंस का पढ़िए, एक टॉपिक बिहार स्पेशल का पढ़िए और एक टॉपिक करंट अफेयर्स का कीजिए। पांच टॉपिक्स डेली कीजिए। हिस्ट्री में अगर पढ़ना है आप स्टार्ट ले सकते हैं यूरोपियनों का आगमन, आधुनिक भारतीय इतिहास में यूरोपियनों का आगमन, कोई भी बुक आपके पास है, अराइवल ऑफ यूरोपियंस आप पढ़कर समाप्त कर दीजिए। ज्योग्राफी में इंडियन ज्योग्राफी उठाइए। इंडियन ज्योग्राफी में पहला टॉपिक होता है भारत का भौगोलिक परिचय, इंट्रोडक्शन ऑफ इंडिया। ये एक और टॉपिक 24 घंटे के अंदर पढ़कर समाप्त कीजिए। साइंस में आइए, साइंस में बायोलॉजी उठा लीजिए, बायोलॉजी से ज्यादा प्रश्न दिखाई देते हैं। बायोलॉजी में पहला टॉपिक होता है जीव विज्ञान का परिचय, इंट्रोडक्शन ऑफ बायोलॉजी, और साथ ही लॉजी और कल्चर आपको दिखाई देगा, विज्ञान की शाखाएं। पहला टॉपिक जो बायोलॉजी का होता है उसमें जीव विज्ञान का परिचय होगा और साथ ही विज्ञान की शाखाएं, ब्रांचेस ऑफ साइंस, जैसे माइकोलॉजी, फाइकोलॉजी, कोलोलॉजी, जेरेंटोलॉजी, हर्पेंटोलॉजी, इस तरह का लॉजी और कल्चर करना होगा। तो जीव विज्ञान का परिचय और विज्ञान की शाखाएं पहला टॉपिक बायोलॉजी का।
साइंस भी हो गया। आइए बिहार का एक टॉपिक कहां से करें, आधुनिक भारतीय इतिहास से उठाइए। बिहार के जो क्वेश्चंस होंगे लगभग 18, 20, 25 क्वेश्चंस हो सकते हैं, डिपेंड करेगा। 18, 20, 25 क्वेश्चंस हो सकते हैं, जिसमें इतिहास और भूगोल से सर्वाधिक प्रश्न होंगे, पॉलिटी से 2-3 प्रश्न हो सकते हैं, जीके का 1-2 क्वेश्चन हो सकता है और 8-10 क्वेश्चन बिहार करंट का हो सकता है। टोटल 18, 20, 25 क्वेश्चन हो सकते हैं बिहार से एक टॉपिक। तो बिहार के इतिहास से उठाइए और बिहार के इतिहास में भी यूरोपियनों का आगमन, बिहार में जो यूरोपियंस आए, पुर्तगीज, डच हैं, फ्रांसीसी हैं, अंग्रेज हैं, ये सब कहां कहां से कैसे आए, कौन नेतृत्व कर रहा था, क्या व्यापार कर रहे थे, किससे युद्ध कर रहे थे, कौन सी नीतियां चला रहे थे, प्रशासन कैसे चला रहे थे, ये यूरोपियनों का आगमन बिहार में भी कर लीजिए। चार टॉपिक्स हो गया। अब आइए करंट अफेयर्स, एक टॉपिक 24 घंटे में अगर पढ़ना है, टोटल पांच पढ़ना है। करंट अफेयर्स में दो तरह से पढ़िए, एक पढ़िए ईयरली करंट अफेयर्स, वार्षिकी करंट अफेयर्स, जिसके लिए स्पीडी बेस्ट है, स्पीडी से ईयरली करंट अफेयर्स कीजिए, और एक मंथली कीजिए, मंथली करंट अफेयर्स। इसके लिए आप प्रतियोगिता दर्पण, क्रॉनिकल, दृष्टि या विजन कोई भी कर सकते हैं। किसी भी मंथली मैगजीन से, इन चार में से किसी से भी मंथली मैगजीन से मंथली करंट अफेयर्स कर लीजिए। लेकिन मंथ तो निकल चुका है, आपको एक साल पुराना पढ़ना चाहिए। करंट अफेयर्स एक साल पुराना आपको पढ़ना है, तो अगर सितंबर में एग्जामिनेशन होगा तो एक साल पुराना एक अक्टूबर से उठाइए 2023, 1 अक्टूबर 2023 से उठाइए और सितंबर 2024 तक का पढ़ जाइए करंट अफेयर्स। साथ में एक वार्षिकी आप करेंगे, एसपीडी वाला कर लीजिए, आपका करंट अफेयर्स बहुत हद तक रीच में होगा। समझ में आया? पांच टॉपिक्स आपको डेली करना है। हिस्ट्री हमने बता दिया, ज्योग्राफी हमने बता दिया, साइंस हमने बता दिया, बिहार स्पेशल हमने बता दिया, करंट अफेयर्स हमने बता दिया। ये पांच टॉपिक्स 24 घंटे में कीजिए ना। ये पांच टॉपिक्स डेली आप करेंगे, डेढ़ सौ टॉपिक्स एक महीने में होगा, दो महीने में ही आपका सिलेबस समाप्त हो जाएगा, एक महीने और बचेगा। ठीक है, बीच के कुछ दिन आप हटा दीजिए, 10-20 दिन हटा दीजिए परेशानियों के कारण, इमरजेंसी के कारण, तो भी दो महीने में ये सिलेबस समाप्त हो जाएगा अगर डेली ये पांच टॉपिक्स आप करते हैं। फिर से हम कह देते हैं कि इस बार का एग्जामिनेशन कैसा होगा किसी को नहीं पता है, क्योंकि अतुल सर जा चुके, पिछले चेयरमैन ठोक बजाकर बार बार जोर देकर कहते थे हम रटने वालों को नहीं लेंगे, ग्रुप सी ग्रुप डी की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स को नहीं लेंगे, हम यूपीएससी की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स को लेंगे। वो तो साफ कहते थे, और इसीलिए प्रश्नों का स्तर काफी कठिन हो गया। और कठिन इस तरह हुआ कि सिक्सटी नाइन्थ अपेक्स लेवल पे था। अब इतना टफ क्वेश्चन bpsc में प्रीलिम्स का शायद ही कभी आए। bpsc में टफेस्ट क्वेश्चंस आ चुका है, सैचुरेट कर चुका है। अब घबराइए नहीं, इससे टफ नहीं आएगा। सिक्सटी नाइन्थ का अगर आपने देखा क्वेश्चन तो मानकर चलिए कि यह अपेक्स लेवल पे था, सबसे टफ bpsc का अब तक का क्वेश्चन था। अब इससे टफ नहीं आएगा, क्योंकि नए चेयरमैन किस तरह के प्रश्नों को लेकर आएंगे किसी को नहीं पता है। ये तो बोलते भी नहीं, कुछ नहीं, किसी से भी बातें नहीं करते, किसी को नहीं बताते कि उनके मन में क्या चल रहा है, कैसी परीक्षा वो लेंगे। जबकि अतुल सर बार बार सोशल मीडिया पर बताते रहते थे कि प्रश्न का स्तर क्या होगा, एनसीईआरटी पढ़िए, डेप्थ में पढ़िए, डीप में पढ़िए, समझ कर पढ़िए, बार बार ये सारी बातें वो बताकर आपको जगाते रहते थे। और वही हुआ, सिक्सटी और सिक्सटी नाइन्थ का एग्जामिनेशन इतना टफ आया कि शायद उससे पहले इतना टफ एग्जामिनेशन हुआ था। लेकिन मेरा अब मानना है कि अब या तो इसी स्तर का प्रश्न आएगा या इससे थोड़ा सा हल्का ही आएगा। तो अभी से लगिए, आपके पास अभी भी इतना टाइम है कि अभी भी आप लगते हैं या लगती हैं हमारी छात्राएं भी, तो अभी भी ये एग्जामिनेशन आपकी रीच में है। और अगर परेशानी हो रही है, समस्या हो रही है, समझ में नहीं आ रहा है, तो हमारा कोर्स चार जुलाई से आ रहा है, जो पेड कोर्स आ रहा है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। हम उनको बता रहे हैं जो सक्षम हैं, जो पे कर सकते हैं, जो पेड कोर्स में आ सकते हैं, उनके लिए हम कह रहे हैं। जिन्हें समझ में भी नहीं आता तो हमारा कोर्स चार जुलाई से आ रहा है। इसमें डेली का एक होमवर्क सीरीज आएगा, डेली प्रैक्टिस सेट आएगा, डेली पीडीएफ आएगा करंट अफेयर्स का, और हमारा मार्गदर्शन तो रहेगा ही। कुल मिलाकर हम आपको डीमोटिवेट नहीं होने देंगे। इस पूरे तीन महीने में एवरी डे आपका टेस्ट होगा। शनिवार रविवार हम छुट्टी भी देंगे ताकि छूटा हुआ टॉपिक्स आप रिवाइज भी कर सकें। वर्किंग प्रोफेशनल्स और गृहिणियों को हम विशेष कर कहेंगे कि अब आपके पास समय नहीं है, आपको निर्णय लेना चाहिए। तो अगर जो पांच टॉपिक्स हमने बताया, आप अगर पेड कोर्स में नहीं आ सकते हैं तो वो पांच टॉपिक्स कीजिए। आपके पास जो भी बुक्स है पढ़िए, लेकिन किसी भ्रम में मत रहिए, अपने आप को सेटिस्फाई मत कीजिए कि हम तो पढ़ रहे हैं, bpsc की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन किसी दिन पढ़ रहे हैं, किसी दिन नहीं पढ़ रहे हैं, किसी दिन बहुत पढ़ रहे हैं, किसी दिन कुछ भी नहीं पढ़ रहे हैं। इस तरह से नहीं चलेगा। अपने आप को डिसिप्लिन में बांधिए अगर रिजल्ट में आना है। और डिसिप्लिन क्या होता है? हम दो ही घंटे पढ़ते हैं, लेकिन डेली पढ़ते हैं, डेली पढ़ेंगे। वर्किंग प्रोफेशनल्स आपके पास हार्डली तीन घंटे ढाई घंटे होगा, तो आप डेली का रूटीन बनाइए कि हम तीन चार पांच टॉपिक्स डेली पढ़ेंगे। दो ही टॉपिक्स है लेकिन पढ़ेंगे। करंट अफेयर्स पर डेली ध्यान देंगे, डेली कुछ करंट अफेयर्स करेंगे, रिवाइज करेंगे। अच्छा, जो मंथली वाला हमने कहा कि मंथली आपको करना है, आपके पास तो वो मैगजीन होगा नहीं, तो यूट्यूब चैनल पकड़ लीजिए और मंथली एक अक्टूबर 2023 से बहुत सारा यूट्यूब चैनल है, प्रतियोगिता दर्पण है, क्रॉनिकल है, दृष्टि का है, उन सब का लेकर आते रहते हैं। तो किसी भी चैनल को आप देख सकते हैं जिसमें monthly month wise current affairs रहता है, उसे आप फॉलो कर सकते हैं। और ईयरली मैगजीन के लिए स्पीडी हमने कहा ब्लू कलर वाली स्पीडी ले लीजिए, उससे ईयरली कीजिए, लेकिन डेली पढ़िए। पांच टॉपिक्स तो अब आपको करना ही पड़ेगा, पांच टॉपिक्स आपको करना ही पड़ेगा अगर इस एग्जामिनेशन में आपको आना है और इस एग्जामिनेशन को निकाल कर अधिकारी ऑफिसर बनना है। तो सबसे पहले अपने मन में विश्वास बैठाइए, अपने आप को समझाइए कि ये सब जो इधर उधर की बातें हैं, ये जो भटकाव की स्थिति है, ये जो इतनी जिम्मेदारियां हैं, ये तो जीवन भर रहने वाला है, इससे कभी किसी को मुक्ति नहीं मिली। मुक्ति मिलेगी तो सिर्फ आपकी अपनी सोच से। जिस दिन मन में बैठ गया कि यस हम कर सकते हैं, हम ही करेंगे, करके दिखाएंगे। बहुत सारी शुभकामनाएं, best of luck, take care.